संदिग्ध हालत में तमंचे से गोली लगने से 12 वर्षीय बालिका घायल। घटना को लेकर सीओ व कोतवाल के बयान अलग अलग हर्ष फायरिंग की हो रही चर्चा। उत्तर प्रदेश के हरदोई जनपद में हरपालपुर थाना क्षेत्र के बरनई चतरखा गांव में संदिग्ध हालत में तमंचे से चली गोली से 12 वर्षीय बालिका घायल हो गई है। आनन फानन में उसे सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र हरपालपुर में भर्ती कराया गया, जहां से डॉक्टर ने जिला अस्पताल के लिए रेफर किया है। कोतवाली क्षेत्र के बरनई गांव में मंगलवार की रात करीब 9 बजे संदिग्ध हालत में तमंचे से चली गोली से खुशबू 12 वर्ष पुत्री पंकज की गोली गर्दन में जा लगी, जिससे वह गंभीर रूप से घायल हो गई और अचेत अवस्था में गिर गई। परिजनों ने उसे आनन फानन सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र हरपालपुर में भर्ती कराया, जहां से उसे जिला अस्पताल के लिए रेफर किया गया है। घटना की जानकारी मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस मामले की छानबीन में जुटी हुई है। घटना की सूचना मिलते ही पहुंचे हरपालपुर के क्षेत्राधिकारी सत्येंद्र सिंह घटनास्थल का बारीकी से निरीक्षण कर रहे हैं। क्या कहते हैं सत्येंद्र सिंह, आप भी सुनिए।
बरनई गांव है, वहाँ एक सत्येंद्र सिंह का घर है। वो सत्येंद्र सिंह के घर में एक इलीगल असलहा रखा था, उसे बच्ची खेलने लगी और अचानक चल गई, जिससे वो घायल हो गई है। उसका इलाज अस्पताल में चल रहा है।
किसी को हिरासत में लिया गया है? नहीं,
अभी कोई नहीं लिया गया है। अब सत्येंद्र सिंह तो अभी गए अस्पताल, वहाँ से आएंगे तो फिर जांच कर अग्रिम कार्रवाई की जाएगी।
वही गोली कांड के मामले में हरपालपुर के क्षेत्राधिकारी सत्येंद्र सिंह व प्रभारी निरीक्षक सुनील कुमार सिंह के बयान में विरोधाभास होने से पुलिस की भूमिका पर सवाल खड़े हो रहे हैं। सीओ सत्येंद्र सिंह ने लीगल असलाह से फायर होने की बात कही, जबकि हरपालपुर के प्रभारी निरीक्षक सुनील कुमार सिंह तमंचे से गोली चलने की बात स्वीकार कर रहे हैं। वहीं उन्होंने बताया कि गोली चलने के बाद गैस सिलेंडर में लगी, उसके बाद बालिका के क्या लगी है, आखिर घर में तमंचा कहां से आया। घटना के बाद उसकी बरामदगी को लेकर पुलिस की भूमिका पर सवाल खड़े हो रहे हैं। वहीं मेरठ में रहने वाले एक परिजन के पुत्र जन्म होने की खुशी में हर्ष फायरिंग की भी गांव में जोरों से चर्चा हो रही है। प्रभारी निरीक्षक सुनील कुमार सिंह ने बताया कि खेल खेल में बालिका को तमंचे से गोली लगी है। पूरे मामले की जांच कर अग्रिम विधिक कार्रवाई की जाएगी। क्षेत्र की लेटेस्ट खबरें देखने के लिए बने रहिए निखिल दीक्षित के UP news Harpalpur YouTube channel के साथ। खबर को देखने के बाद चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।